King Kohli got spotted with his queen somewhere. चानना चाहते हो कहाँ? पूरी स्टोरी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी. इसलिए स्टे टूने तिल लास्ट. हाई, मानसी दिससाइड and you are watching Prick School. T20 World Cup में इंडिया ने धमाकेदार एंट्री के साथ पहले ही मुकाबले में आइलेंड के अगेंस जीत हासल कर ली है. इसके बाद Men in Blue का दूसरा मुकाबला Most Anticipated Match है नौजून को अपने आर्च राइवल्स पाकिस्तान के साथ. आइलेंड के अगेंस्ट मैच के बाद चार दिन का गैप था India vs Pakistan thrilling match में और उसी का फाइदा हमारे king ने उठाया to explore the city with his wife. Most awaited India vs Pakistan match से पहले Virat Kohli and his wife Anushkar Sharma New York की streets पर sport किये गए है. This power couple is known for their popularity both on-field and off-field. Despite of the rainy weather, Virat and Anushkar seem to be in high spirit. और इनकी presence बिल्कुल भी unnoticed नहीं गई और इन्हें fan ने sport कर ही लिया. और अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी जादा वाइरल भी हो रहा है. In that video, Virat Kohli is taking stroll with his wife Anushka Sharma. वीडियो में कपल को थोड़े distance से capture किया गया है while they were strolling in the garden city New York. फिर आगे इस वीडियो में Virat और Anushka दोनों ही SUV में बैक्ते हुए नजर भी आ रहे है. अब बात करते हैं इन दोनों की individually. Virat जिनने इस generation के greatest batters में count किया जाता है. और वही दूसरी और Anushka Sharma जिनके पास substantial fan base है from her acting career. इन दोनों की जोड़ी की क्या ही तारीफ करूँ? ये कह सकते हैं कि ये दोनों जेनरेशन के idol couple है. इन फाक्ट आज के टाइम में जब loyalty, love, care और commitment सब कुछ एक इंसान में मिलना मुश्किल हो गया है. तब इन्हें देख कर उमीद फिर से जाग जाती है कि नहीं आर आज के टाइम में भी ऐसा possible हो सकता है. ये कह सकते हैं अगर आपने इनका ये रीसंट वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज जा कर देखिये वेट किस बात की कर रहे है और फिर हमें कमेंट के जरीए बताइएगा जरूर की आपको वीडियो कैसी लगी और आप भी इनके जैसा ही लाइफ पार्टनर चाहते हैं क्या अपनी जिंदगी और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे शानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जा कर कर दीजे